बिल्कुल, जिस तरह से आप, हम बहुत पहले से आपको मजीदी साहब जानते हैं, कई बार इसी वजह से अपने आप इसी स्वभाव के चलते कई बार कट्टरपंथियों के निशाने पर भी आए हैं, कई बार आपको आपके ही समाज से फतवा तक जारी हुआ है, ये बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। और लेकिन मैं फिर से वापस आ रहा हूँ, चैतन्यपुरी जी महाराज जी कह रहे हैं कि आप देखिए, आपने जिस तरीके से सवाल किया कि कृष्ण हमारे सबके हैं, मैंने उनसे सिर्फ एक बात पूछी कि क्या वो जाने देंगे, इस पर वो साफ-साफ नहीं बता पा रहे हैं, तो आप कैसे दिल मिला पाएंगे, आप कैसे भाईचारे की बात कर पाएंगे?
नहीं, भाईचारे की बात दिल मिलाने की बात है कि अगर हम महंत जी के साथ जाएंगे और महंत जी का हाथ पकड़ करके जाएंगे तो मुझे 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 ये विश्वास है कि महंत जी हमारा हाथ झटक ही नहीं सकते, क्योंकि हिंदू धर्म में कहीं ऐसा नहीं लिखा कि कोई अगर आपसे प्यार करे तो बदले में आप तिरस्कार करें।
तो महान जी तो ले जाने को नहीं तैयार है ना। बताइए महाराज जी, हाथ पकड़ के मजीदी साहब कह रहे हैं हम जबरदस्त जबरन हाथ पकड़ के जाएंगे।
सही कह रहे हैं, हम सहमत हैं। हमने कहा हमने कहा कि इनकी बात से हम लोग पूरी तरह के सहमत हैं।
हम्म
इनके जैसे लोग कम हैं। यहाँ गद्दारों की फौज भरी हुई है, यहाँ खाते राष्ट्र की हैं, बजाते पाकिस्तान की हैं। यहाँ पे देश में बहुसंख्या में गद्दार भर पड़े। इनके जैसे राष्ट्रवादी लोग बहुत दिया लेके ढूंढेंगे तब मिलेंगे। अच्छे लोग हैं, इनका अभिनंदन कर रहा हूँ। और इन इन जैसे लोगों से ही राष्ट्र में कुछ जो भावनाएं बची हुई हैं, जो प्रेम हिंदू मुस्लिम का बचा हुआ है, इन जैसे महान शख्सियत की वजह से बचा हुआ है। अन्यथा हिंदुत्व की खा के हिंदुत्व को रात दिन अपमानित करने का काम कर रहे हैं, राष्ट्र को पीछे ढकेलने का काम कर रहे हैं, राष्ट्र का माहौल खराब करने का काम कर रहे हैं और विदेशों में जाकर के भारत की छवि को धूमिल करने का काम कर रहे हैं। ये श्रेष्ठ है, इनका अभिनंदन था, है, आगे रहेगा। ऐसे लोग बहुत हैं। मौलाना चाहे वो अब्दुल कलाम जी हो, घर घर हम उनकी तस्वीर लगाने की वकालत करते हैं। ऐसे श्रेष्ठ और महान लोगों की पूजा हर घर में होनी चाहिए, परंतु गद्दारों की राष्ट्र में आवश्यकता नहीं है, उनको कतई मंदिर में घुसने नहीं दिया जाएगा।
ठीक है मजीदी साहब, क्या लगता है आपको कौन ऐसे लोग हैं जो आपको, जैसे कि आपने जिक्र किया कि देश का माहौल खराब करने की कोशिश की जा रही है, अगर ईदगाह ट्रस्ट कमेटी जो कि सत्रहवीं शताब्दी से बनी हुई है, जो कि जिसका जिक्र भी है इतिहासों में, अगर वो आवाज़ उठा रहे हैं कि साहब अब उसको तोड़ने ना दिया जाए, यहाँ पर हम लोग अपनी इबादत करते हैं, अपनी पूजा करते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं, तो वो अगर वो कह रहे हैं तो उनकी मांग के साथ आप क्यों नहीं खड़े?
जी, मैं सवाल समझ नहीं पाया आपका।
मेरा सवाल ये है कि जिस तरह से ईदगाह कमेटी के लोग कह रहे हैं कि नहीं, उन्नीस सौ अड़सठ में समझौता हो चुका है, सत्रहवीं शताब्दी से वहां पर ईदगाह बनी हुई है, तब से कई पीढ़ियां बदल गई हैं और अब बराबर पूजा पाठ हो रहा है, वहां के जो लोग हैं वो आपस में एकता और भाईचारे से रह रहे हैं, तो अगर वो रोक रहे हैं तो वो क्या जायज नहीं है, ठीक नहीं है?
देखिए, ऐसा है कि हम जिस देश में रहते हैं वो भारत है और भारत संविधान और कानून से चलता है।
हम्म।
अधिवक्ता महोदय हमारे बड़े भाई बैठे हुए हैं, मैं भी अधिवक्ता रहा हूं और मैंने वकालत नहीं अब इस वक्त कर रहा हूं, लेकिन जब कोई दावा दाखिल करता है तो उसके बाद उसका प्रतिवाद भी, जवाब दावा भी आता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो दावे में किसी ने बात कही तो जवाब दावे में कोई बात कही। अब इस इशू को पब्लिक डोमेन में लाएंगे, पब्लिक बहस में लाएंगे। अब बहस देखिए, बहस एक स्वस्थ बहस हो, स्वस्थ परिचर्चा हो तो उससे समाज का निर्माण होता है। लेकिन बहस में अगर अराजकता उत्पन्न कर दी जाए, बहस में मतलब जो है तथ्यों को तोड़ मरोड़ करके किसी फायदे के लिए लाया जाए तो वो उससे बात बिगड़ जाती है। जैसे मैं किसी दूसरे की बात नहीं करता हूँ, हमारे यहाँ ही बहुत से ऐसे तत्व हैं। देश में अगर कोई सामान्य आपराधिक घटना हुई, किसी को मारा गया, किसी को पीटा गया, अभी बहुत सी बात आती है कि कोई पहलू खान की बात करता है, कोई अखलाक की बात करता है, कोई तबरेज़ की बात करता है।
हम्म। बिल्कुल।
इन तीनों में इस तथ्य, इस घटना का रहस्योद्घाटन करने वाला कौन था?
हम्म।
मैं एक सवाल करना चाहता हूं, आज, आज आपके इस टेलीविज़न के माध्यम से हिंदुस्तान के मुसलमानों से सवाल करना चाहता हूं, इन तीनों घटनाओं को इंटरनेशनल लेवल पर भारत को बदनाम करने के लिए प्रयोग किया जाता है। आप मुझे बता दीजिए, इन तीनों घटनाओं को मंजर आम पर लाने वाले कौन लोग थे?
हम्म।
वीडियो बनाने वाले कौन लोग थे? उनके लिए न्याय की बात करने वाले कौन थे? न्यायालय में उनका पक्ष रखने वाले कौन थे?
हम्म।
99% हिंदू थे उसमें। तो फिर कैसे इस बात को कहा जा सकता है? देखिए, चर्चा होनी चाहिए।
तो वही तो हम्म।
मैं उमेश जी, मैं कथा कलाम के लिए माजरत चाहता हूं कि चर्चा होनी चाहिए, डिबेट होनी चाहिए, बहस होनी चाहिए, लेकिन उसका स्तर इतना अधिक नहीं होना चाहिए कि जो दिलों में दूरियां बढ़ गई हैं वो और ज़्यादा बढ़ जाएं।
बिल्कुल कंप्लीट कंप्लीट कर लीजिए, कंप्लीट कर लीजिए। मैं मैं हम्म।
बल्कि चर्चा तो हमें ऐसी करनी चाहिए। मैं एक बात और जोड़ देना चाहता हूँ, आज अयोध्या में मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र जी का भव्य मंदिर बन रहा है, बहुत अच्छी बात है। और साथ में न्यायालय ने एक ज़मीन दी थी मुसलमानों को भी मस्जिद बनाने के लिए। अगर सब लोग मिलकर के मंदिर और मस्जिद साथ में बनाते हैं और उसी दिन साथ में उद्घाटन होता है, एक तरफ मंदिर का उद्घाटन, एक तरफ मस्जिद का उद्घाटन, तो आज जो अमेरिका की एजेंसियां और अमेरिका की संस्थाएं भारत को बदनाम करने के लिए मुहिम चला रही हैं, तो आज हम उनको जवाब दे सकते कि ये वो देश है जहां पर न्यायालय ने फैसला किया था, मंदिर भी बना, मस्जिद भी बना, कहीं ना कहीं हम पीछे रहे, तो इसमें हम नागरिकों की गलती है, हम इसमें किसी को दोषारोपण नहीं कर सकते।
मजीद।